नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका helptuber यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में मैं बैंक ऑफ़ बड़ौदा के mobile banking application Bob world के माध्यम से मैं FD करके दिखाने वाला हूं, वो भी दो लाख रुपए का। तो इस वीडियो को देख करके आप खुद से ही घर बैठे अपना फिक्स्ड डिपॉजिट कर पाएंगे। और ये देख सकते हैं मैंने अभी बैंक ऑफ़ बड़ौदा का मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन लॉगिन किया है और ये मेरा होम पेज है। पहले से ये काफी बदल दिया है, बैंक ऑफ़ बड़ौदा ने काफी आसान कर दिया है अपना मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन। और देख सकते हैं मैं आपको बैलेंस दिखाता हूँ, यहाँ पर ये देख सकते हैं दो लाख तिरानवे रुपए है। तो दो लाख रुपए का मैं FD करने वाला हूं। और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि एक लाख रुपए का ब्याज कितना मिलेगा एक साल में बैंक ऑफ़ बड़ौदा का, तो उन लोगों को ये भी पता चल जाएगा क्योंकि मैं एक साल के लिए ही दो लाख रुपए का FD करने वाला हूं। तो दो लाख में जितना ब्याज देगा उसमें से आप आधा कर लीजिएगा, जो कि एक लाख रुपए का एक साल में ब्याज निकल जाएगा। मैं आपको बता दूं कि बैंक ऑफ़ बड़ौदा का जो अभी FD का रेट चल रहा है वो एक साल का छह दशमलव सात पाँच चल रहा है और पीएनबी का 6.8 का रेट चल रहा है, जो कि माइनर अंतर है। चलिए मैं आपको थोड़ा सा पीएनबी का एक दिखा देता हूं, उसके बाद मैं तुरंत ही बैंक ऑफ बड़ौदा में FD कर दूंगा, ज़्यादा देर नहीं लगेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पीएनबी का वन ऐप जो होता है मोबाइल बैंकिंग, वहाँ पर ये मेरा सेविंग्स अकाउंट है, इसमें देख सकते हैं ये बैलेंस है आठ सौ पैंतीस रुपये। लेकिन जो यहाँ पर मैंने खोला था वो FD है, ये भी दो लाख रुपए का FD है। तो यहाँ पर भी मैंने दो लाख रुपए का FD करके रखा हुआ है। अगर आप पीएनबी का FD करना देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा। 0.05% का यहाँ पर अंतर आपको देखने को मिलेगा बड़ौदा और पीएनबी में। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर नीचे बहुत सारा ऑप्शन है व्हाट्स ट्रेंडिंग के नीचे, यहाँ पर आपको यहाँ पर देख सकते हैं फिक्स्ड रिकरिंग डिपॉजिट, यहाँ से डायरेक्ट आप क्लिक करके FD कर पाएंगे। या फिर अगर आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है आप अपना ऐप अपडेट कर लीजिए, अगर नहीं किए हैं तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जो ऑप्शन है अकाउंट्स का, वो यहाँ पर सेव के ऊपर क्लिक करिए, यहाँ पर सेव के ऊपर लेके जाइए, यहाँ पर नीचे आपको FD का ऑप्शन दिखाई देगा ओपन डिपॉजिट, जो कि आप यहाँ से क्लिक करेंगे तो FD वगैरह कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ से भी कर पाएंगे और होम पेज पर जाएंगे तो यहाँ से भी कर पाएंगे। देख सकते हैं व्हाट्स ट्रेंडिंग के नीचे चौथे नंबर पर यहाँ पर फिक्स्ड रिकरिंग डिपॉजिट का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये बोल रहा है कि open the account, open deposit. ठीक है, तो यहाँ पर आप क्लिक करिए, ओपन द अकाउंट के ऊपर क्लिक करिए, उसके बाद वही वाला ऑप्शन आ गया यहाँ पर भी। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई देता है, सेव टैक्सेस, ठीक है, उसके बाद है डिमांड कॉलेबल डिपॉजिट, उसके बाद है टाइम नॉन कॉलेबल डिपॉजिट और उसके बाद है रिकरिंग डिपॉजिट, जो कि हर महीने पैसे कटता है आपके अकाउंट से और मैच्योरिटी पर ब्याज सहित आपको मिल जाता है। तो दोस्तों जो पहला वाला ये ऑप्शन है सेव टैक्सेस, इस पर अगर आप करते हैं तो मैक्सिमम आप डेढ़ लाख रुपए का FD कर पाएंगे, पांच वर्ष के लिए लॉक हो जाएगा और आपको इस पर कोई भी टैक्स नहीं कटेगा। अगर चालीस हजार से ऊपर का ब्याज मिलता है या फिर अगर आप बुजुर्ग हैं और पचास हजार से ऊपर का ब्याज मिलता है।
ठीक है। तो लेकिन ये इसमें खराबी ये है कि आपका पाँच वर्ष के लिए लॉक हो जाएगा, आप चाहकर भी इसे निकाल नहीं पाएंगे। ये टैक्स सेवर होने के साथ इसमें ये खराबी है। और दूसरा वाला ये ऑप्शन है, इसमें आप जब चाहें तब पैसा निकाल सकते हैं मिनिमम पेनल्टी के साथ। अगर आपको बीच में जरूरत पड़ जाता है, FD किए हुए हैं और बीच में जरूरत पड़ गया तो आप इसे निकाल पाएंगे। यहाँ से मिनिमम आप एक साल का FD कर पाएंगे। और उसके बाद ये तीसरा वाला जो ऑप्शन है, इसमें भी आप मिनिमम एक साल का FD कर पाएंगे, लेकिन आप इसे निकाल नहीं पाएंगे बीच में। और ये तो आरडी है जो कि हर महीने अकाउंट से पैसे कटता है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये दूसरा वाला ऑप्शन डिमांड कलेबल डिपॉजिट के ऊपर क्लिक करिए। मैंने कर दिया है, प्रोसीड के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। फिर एग्री के ऊपर क्लिक करना है। एग्री के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आ जाता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर देख सकते हैं बड़ौदा तिरंगा प्लस का ऑप्शन है जो कि तीन सौ निन्यानवे दिनों का ये बोल रहा है कि डिपॉजिट है, लेकिन आपको ये नहीं करना है। सीधे सीधे अगर आपको एक वर्ष का करना है तो नीचे देखिए यहाँ पर fixed deposit cumulative interest reinvestment resident, ठीक है, ये वाला क्लिक करिए। इसके ऊपर अगर आप क्लिक करते हैं आपको मैच्योरिटी के समय आपका जो मूलधन है यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट और ब्याज यानी इंटरेस्ट आपको मिल जाएगा, खुद से ये डाल देगा। जब मैच्योरिटी होगा तब बैंक में जाना पड़ता है क्लोज करवाने मैच्योर हो जाने पर, लेकिन ऑनलाइन FD करेंगे तो आपको खुद से ही ये सेविंग्स अकाउंट में पैसे डाल देगा अपना क्लोज करके ये FD अकाउंट। अगर आप चाहते हैं हर महीने आपको ब्याज मिले तो आपके लिए ये वाला ऑप्शन रहेगा मंथली, जो कि पेमेंट होगा ब्याज का। या फिर अगर आप चाहते हैं कि तीन महीने पर मुझे ब्याज मिले तो आपके लिए ये वाला भी ऑप्शन उपलब्ध है। और उसके नीचे लास्ट में है शॉर्ट term deposit जो कि पंद्रह दिनों के लिए है मिनिमम। तो यहाँ पर मैं करने वाला हूँ एक साल का FD जो कि fixed deposit cumulative interest reinvestment है। इसमें काफ़ी फ़ायदा है, कंपाउंडिंग का भी फ़ायदा मिलता है। यहाँ पर मैं एक बार क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद बता रहा है कि आप मिनिमम डिपॉजिट एक हज़ार रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं और यहाँ पर मैक्सिमम अमाउंट है जो आप डिपॉजिट कर पाएंगे निन्यानवे करोड़ निन्यानवे लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। लेकिन इतना पैसा मेरे पास है नहीं, अगर होता तो ये भी करके मैं आपको दिखा देता। और यहाँ पर आप सौ रुपये के मल्टीपल में यहाँ पर FD कर पाएंगे। मतलब इसका ये है कि मिनिमम एक हज़ार रुपये कर दिए या फिर एक हज़ार एक सौ रुपये कर सकते हैं, एक हज़ार दो सौ रुपये कर सकते हैं या फिर या फिर दो हज़ार छह सौ भी कर सकते हैं। मतलब सौ रुपये के मल्टीपल में मिनिमम आपको एक हज़ार रुपये का FD करना है। तो इन्वेस्ट इन द डिपॉजिट के ऊपर यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर मिनिमम बारह महीने के लिए आपको करना ही होगा। यहाँ पर फिक्स्ड डिपॉजिट क्युमुलेटिव सिलेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको अमाउंट डालना है तो दो लाख रुपए मैं डाल देता हूँ जो कि दो पर पाँच ठो जीरो होता है। अमाउंट डाल दिया। टाइम यहाँ पर मंथ में डाल देना है बारह महीने। अगर आपको दस साल का करना है तो एक सौ बीस महीने भी डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैंने डाल दिया है। गेट इंटरेस्ट रेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको बता देगा कि ये कितने परसेंट के हिसाब से दे रहा है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं बारह महीनों का छह दशमलव सात पाँच जो कि मैंने पहले आपको बताया है। उसके बाद प्रोसीड के ऊपर क्लिक करता हूँ यहाँ पर। अब यहाँ पर देख सकते हैं योर डिपॉजिट प्रेफरेंसेस, आपको ऑटो रिन्यूअल करना है नहीं, अभी नो पर है। अगर यस कर देंगे तो आपका जो FD है मैच्योर होने के बाद खुद से FD बन जाएगा, लेकिन मुझे ये FD नहीं बनाना है तो मैं यहाँ पर ऑटो रिन्यूअल ऑफ ही रखूंगा, नो पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दूसरे वाला ऑप्शन पूछ रहा है कि अगर आपको नॉमिनी जोड़ना है तो यहाँ पर यस करके नॉमिनी जोड़ सकते हैं या फिर नहीं जोड़ना है तो यहाँ पर नो करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं यस कर देता हूँ, मैं नॉमिनी जोड़ना चाहता हूँ। उसके बाद दो ऑप्शन है, एग्जिस्टिंग नॉमिनी जो कि आपके सेविंग्स अकाउंट वाला है वहीं ऐड हो जाएगा, या फिर अगर आप इस FD के लिए कोई दूसरा नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो ऐड नॉमिनी के ऊपर क्लिक करके नया नॉमिनी भी ऐड कर पाएंगे। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो टोटल डिटेल भरने के लिए आ जाएगा, लेकिन मैं ये अपना एग्जिस्टिंग नॉमिनी जो कि सेविंग्स अकाउंट वाला है यहीं जोड़ लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पर नॉमिनी का नाम दिखा दिया, एक बार क्लिक कर देता हूँ और प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर ये मेरा नॉमिनी ऐड हो चुका है। नीचे मेरा सेविंग्स अकाउंट दिखा रहा है, इसी से मेरा पैसा कटेगा। अब ओपन डिपॉजिट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। एक बार कंफर्म करने के लिए टोटल डिटेल दिखा रहा है, आपको भी कुछ इस तरह से दिखाएगा। थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पर नॉमिनी का डिटेल भी दिखा रहा है। अगर आप अभी भी एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर बगल में एडिट का ऑप्शन है, एडिट करके बदल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं बदलने वाला हूँ। यही वाला मेरा नॉमिनी ठीक है, नॉमिनी का एड्रेस सब कुछ दिखा रहा है। कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर ट्रांजैक्शन पिन पूछ रहा है जो कि मैंने bob वर्ल्ड ऐप बनाते समय डाला था, तो चलिए मैं डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने डाल दिया है ट्रांजैक्शन पासवर्ड और मेरा FD खुल जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों, मेरा जो FD है वो खुल चुका है। यहाँ पर रेटिंग पूछ रहा है, मैं स्किप कर देता हूँ। यहाँ पर मेरा डिपॉजिट खुल चुका है, देख सकते हैं। अगर आपके अकाउंट में ईमेल आईडी रजिस्टर्ड होगा तो एक दो दिन के अंदर वहाँ पर भी आपको पीडीएफ एक मिल जाएगा FD खोलने का। आप इसका स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते, ये आपके अकाउंट में तुरंत ही शो करने लगेगा। आप चाहें तो दूसरे मोबाइल से इसका फोटो ले सकते हैं। तो चलिए मैं एक फ़ोटो ले लेता हूं। तो दोस्तों मैंने FD का ये फोटो ले लिया है। अब डन के ऊपर क्लिक कर देता हूं। यहाँ पर ये रिसिप्ट हो गया, ठीक है, ये रिसिप्ट मेरा हो गया। डाउनलोड करने का भी यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर डाउनलोड करूंगा तो ये मेरे गैलरी में सेव हो चुका है। व्यू के ऊपर क्लिक करते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये रिसिप्ट ये दिखा रहा है, यहाँ पर अभी कटा हुआ दिखा रहा है, कोई बात नहीं। चलिए डन के ऊपर फिर से क्लिक कर देता हूँ और ये मेरा सेविंग्स अकाउंट से पैसा गायब हो गया होगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, तिरानवे रुपये मात्र बचा हुआ है। इसका मैं आपको स्टेटमेंट दिखाता हूँ थोड़ा सा। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, ये स्टेटमेंट है अभी का। यहाँ पर जो FD खुला है उसका दो लाख रुपया कट चुका है। अकाउंट नंबर, FD का अकाउंट नंबर एक मिल जाता है जब FD नया खुलता है तो उसका अकाउंट नंबर भी मिल गया है, यहाँ पर ये शो कर रहा है। और पिछले साल जो FD करके मैंने दिखाया था बैंक ऑफ़ बड़ौदा में, वो आज ही मेच्योर हुआ है, तो इसमें और पैसे डाल के मैंने दो लाख का FD कर दिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी सुबह सुबह एसएमएस आया था मेच्योरिटी का, यहाँ पर ये देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर ये 52 जो थाउजेंड है आया हुआ, यहाँ पर लिख रहा है क्लोजर प्रोसीड्स, ये अपने से FD क्लोज होकर के और मेरे अकाउंट में आ गया है। ये पिछले साल का वीडियो है, वो भी आपको, ये वीडियो भी आपको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगा अगर आप सर्च करते हैं थोड़ा सा मेरे चैनल पर। तो ये FD मैच्योर हो चुका है, मैंने नया FD कर दिया है। तो फिर से मैं होम पेज पर आ चुका हूं। अगर आपको FD देखना है अपना तो फिर से सेव के ऊपर यहाँ पर अकाउंट्स के ऊपर ऑप्शन है, सेव के ऊपर एक बार जाइए और देख सकते हैं ये मेरा खुल चुका है, ये FD वाला। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ, बैलेंस शो करेगा, देख सकते हैं यहाँ पर शो कर रहा है। तो दोस्तों जब मैंने FD खोला उसके आधे घंटे के बाद मेरे ईमेल आईडी पर एक ईमेल आ चुका है जो कि बैंक ऑफ़ बड़ौदा का ऑफिशियल ईमेल है। यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला मैंने ये जीमेल ऐप खोल के रखा हुआ है। यहाँ पर क्लिक करके मैं आपको दिखाता हूँ, ये कुछ इस तरह से ये दिखाई देता है। इसके नीचे एक पीडीएफ आपको मिलेगा जिसका पासवर्ड आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसका जो पीडीएफ का पासवर्ड है वो मोबाइल नंबर है। और ये रिसिप्ट है FD खोलने का, एक ईमेल पर रिसिप्ट आता है। तो चलिए इसे इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करके ये पासवर्ड मांगने लग गया है, तो अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल देता हूँ जो कि बैंक ऑफ़ बड़ौदा में रजिस्टर्ड है। पासवर्ड डाल दिया, ओपन करूंगा और ये खुल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर ये खुल चुका है। तो थोड़ा सा इसे बड़ा करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये मेरा नाम दिखा रहा है, कुछ मेरा एड्रेस दिखा रहा है, FD अकाउंट नंबर यहाँ पर दिखा रहा है, मेरा कस्टमर आईडी दिखा रहा है जो कि मैं हाइड कर देता हूँ। उसके बाद मेरा अकाउंट नंबर, सेविंग्स अकाउंट से पैसा कटा है वो दिखा रहा है। और उसके बाद यहाँ पर मेरा ब्रांच दिखा रहा है, दो लाख रुपया मैंने जमा किया वो दिखा रहा है। जारी करने का डेट यानी कि इशू FD कब खोला गया वो दिखा रहा है ग्यारह पाँच दो हज़ार तेईस जो कि आज है। उसके बाद मेरा FD का रेट है छः दशमलव सात पाँच यहाँ पर ये दिखा रहा है। और इधर देख सकते हैं मेरे नॉमिनी का नाम दिखा रहा है, मेरा पैन नंबर दिखा रहा है और मेरा सिर्फ सिंगल अकाउंट है ये बता रहा है। यहाँ पर मैंने एक साल के लिए अपना FD खोला हुआ है और मेरा मैच्योरिटी एक साल के बाद होगा, यानी कि ग्यारह पाँच दो हज़ार चौबीस को हो जाएगा। टोटल अमाउंट होगा जो मेरा मिलेगा मैच्योरिटी दो लाख तेरह हज़ार आठ सौ छियालीस रुपया, यानी कि तेरह हज़ार आठ सौ छियालीस रुपया जो मेरा हो गया ब्याज हो गया, इंटरेस्ट हो गया। तो ये दो लाख रुपए का ब्याज हो गया। जो लोग पूछते हैं कि एक लाख रुपए का कितना ब्याज मिलेगा, इसमें आधा कर देंगे तो उन लोगों को एक लाख रुपए का कितना ब्याज मिलेगा पता चल जाएगा। तो इस तरह से ये ईमेल पर काफी अच्छा सा पीडीएफ देता है। आप चाहें तो इसे स्टार्ट करके रख लीजिए या फिर प्रिंट भी करवा सकते हैं। ए फोर साइज में काफ़ी अच्छा सा प्रिंट भी निकल जाएगा इसका। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो देख करके आप खुद से bob वर्ल्ड ऐप से अपना FD कर पाएंगे, FD का रिसिप्ट डाउनलोड कर पाएंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।